हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि आपके इसी चैनल पर ये सारी प्लेलिस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है। तो अब हम जो केस डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमारी ट्वेल्थ क्लास की Business Studies को लेकर है। केस बहुत ही सिंपल है, तो आइए अब हम केस की ओर चलते हैं। ट्रिपल पी लिमिटेड पुराने कपड़ों का इस्तेमाल करके फाइल्स एंड फोल्डर्स बनाने में लगी हुई है ताकि प्लास्टिक के फाइल्स और फोल्डर्स को अवॉइड किया जा सके। तो ये आजकल हमको भी पता है कि प्लास्टिक के बैग्स हमें यूज नहीं करने हैं, कपड़ों के बैग हम यूज कर सकते हैं, इन्वायरमेंट के लिए ये सही भी है। तो कंपनी ने क्या किया है, ये मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए एक गांव के अंदर ही प्लांट लगाया हुआ है, फैक्ट्री लगाई हुई है और उस गांव के लोगों को नौकरियों पे रखा हुआ है, क्योंकि उस गांव में सिचुएशन ऐसी थी कि लोगों के पास नौकरियां ही नहीं थी। तो कंपनी ने क्या किया है, उसी गांव में प्लांट लगाया है और गांव के लोगों को नौकरियां दी हुई हैं। तो कंपनी का फर्म का एक एम्प्लॉय है जिसका नाम है अमन। अमन ने एक प्लान डिजाइन किया है जिसके अकॉर्डिंग कॉस्ट को कम किया जा सकता है, लागत कम की जा सकती है। उसने ये बात प्रोडक्शन मैनेजर को बताई। प्रोडक्शन मैनेजर ने उसकी बात सुनने से मना कर दिया और उसके प्लान को अनदेखा कर दिया। इसी तरह से एक एम्प्लॉय और है जिसका नाम है सोहन। सोहन ने प्रोडक्शन मैनेजर को सजेशन दिया है कि डिजाइन के अंदर इंप्रूव किया जा सकता है, डिजाइन थोड़ा सा और सुधारा जा सकता है, पर प्रोडक्शन मैनेजर ने इसकी बात को भी नहीं सुना और इसको एप्रिशिएट तक भी नहीं किया कि तुम एक अच्छा प्लान लेकर आए हो। तो यहां पर ध्यान से अगर हमने देखा तो प्रोडक्शन मैनेजर ने इन दोनों एम्प्लॉइज की बात को अनदेखा किया है, इनकी पहल क्षमता की भावना को अनदेखा किया है। तो क्वेश्चन के अंदर हमको यही पूछा जा रहा है कि यहाँ पे कौन सा Principles of Management है जो वायलेट हुआ है, और दो वैल्यूज भी हमको बतानी है इस स्टडी के बेस पर कि कंपनी वो कौन सा मैसेज है जो सोसाइटी को कम्युनिकेट करना चाहती है। तो यहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इन दोनों एम्प्लॉइज ने अपनी पहल क्षमता की भावना को बताया है, दिखाया है। प्रोडक्शन मैनेजर को वो ये बताना चाहते हैं कि कॉस्ट कैसे कम की जा सकती है, डिजाइन के अंदर कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, पर प्रोडक्शन मैनेजर ने क्या किया, उनकी बातों को सुनकर भी अनदेखा कर दिया, उनके विचारों को welcome तक नहीं किया, इनको एप्रिशिएट तक नहीं किया। तो यहां पर क्या हुआ, इनिशिएटिव जो प्रिंसिपल है जो हेनरी फेयोल ने दिया है, कौन सा इनिशिएटिव, जिसको हम हिंदी में कह सकते हैं कि पहल क्षमता, ये एक ऐसा प्रिंसिपल है जिसके अकॉर्डिंग हेनरी फेयोल ने हमको बताया है कि हमें एम्प्लॉइज को मौका देना चाहिए कि वो अपने विचारों को प्रकट करें।
भले ही हम उनके सजेशन को अप्लाई ना कर पाए, पर अगर हम उनकी बातों को सुनकर अनदेखा कर देंगे या उनकी बातों को दबा देंगे तो नेक्स्ट टाइम वो हमसे कोई नया सजेशन, कोई नई इंप्रूवमेंट लाने की बात कहने की हिम्मत भी नहीं करेंगे। अब इसने क्या किया प्रोडक्शन मैनेजर ने इस केस के अंदर, इन दोनों की बातों को अनदेखा किया है, इनको अप्रिशिएट तक भी नहीं किया कि तुमने जो काम कहा था, कॉस्ट कम करने का टॉपिक बताया या डिजाइन इंप्रूव करने के बारे में बताया कि ये अप्रिशिएट है, पर यह कह देता कि हम इसको अभी अप्लाई नहीं कर सकते, बल्कि दोनों को डीमोटिवेट होना पड़ा है, इनकी पहल क्षमता की भावना को दबा, दबा दिया गया है। तो यहां पर डेफिनेटली Principles of Management कौन सा वायलेट हुआ है, हिंदी में पहल क्षमता, इंग्लिश में हम इसको इनिशिएटिव कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या था, दो वैल्यूज हमको बतानी है। तो कंपनी ने देखो इन्वायरमेंट का कितना ख्याल रखा हुआ है, कपड़े के बैग्स बनाने में लगी है, तो कंपनी को डेफिनेटली इन्वायरमेंट के प्रति चिंता है, कंसर्न फॉर इन्वायरमेंट। सेकंड जो वैल्यू है वो यही है कि ऐसे गांव में कंपनी ने प्लांट लगाया है, ऐसे गांव के लोगों को नौकरियां दी हैं जिन लोगों को नौकरियां अवेलेबल नहीं हो रही थी, तो डेफिनेटली कंपनी ने गांव के लोगों को नौकरियां दी है, एम्प्लॉयमेंट। तो ये दो वैल्यूज हैं जो कंपनी सोसाइटी तक कम्युनिकेट करना चाहती है। पहला इन्वायरमेंट के लिए सेफ्टी, दूसरा गांव के लोगों को नौकरियां देना।